वेलकम बैक दोस्तों, क्या हाल है आप सबका? मैं उम्मीद करता हूं कि यार आप सब खैरियत से होंगे। तो गाइस dunki की डे 13 की, यानी कि भाई आज सेकंड ट्यूसडे की Advance Booking Report आ चुकी है। सबसे पहले मैं आपको बताता चलूं, इस फिल्म को थिएटर्स के अंदर रिलीज हुए हुए भाई 12 दिन कंप्लीट हो चुके हैं, यानी कि 11 डेज जब कंप्लीट हुए, संडे वाले दिन कंप्लीट हुआ, उसके बाद भाई साहब कल मंडे आया, सेकंड मंडे, जिस पर हमने उम्मीदें छोड़ दी थी, क्योंकि भाई साहब पहले ही ये फिल्म डाउन थी, यानी कि डे बाय डे डाउन हो रही थी। Box office collection, net collection में 10 करोड़ से कम थी, डबल डिजिट में नहीं थी। तो हम यही सोच रहे थे कि भाई कल तो सेकंड मंडे है, प्रॉपर वर्किंग डे है, तो भाई साहब फिल्म और ज्यादा डाउन हो जाएगी, ये होने वाला है, वो होने वाला है। बट हुआ क्या, टोटली ऑपोजिट। कल भाई साहब सेकंड मंडे पर इस फिल्म की जो परफॉर्मेंस रही है, मैं मान ही नहीं सकता कि किसी और फिल्म की इस तरह से परफॉर्मेंस हो, यानी कि इवन के जवान, पठान, गदर टू, एनिमल, वो भी इस तरह से परफॉर्म नहीं कर पाई थी। अब देखो गाइस, आप लोग बोलोगे कि वो तो भाई dunki से इतनी ज्यादा box office collection कर चुकी है, तो आप ये क्या बोल रहे हो? तो गाइस देखिए, मैं कहना ये चाह रहा हूं कि dunki जो है वो लास्ट वीक में, एक तो ये वीक चल रहा है ना, नहीं लास्ट वीक में भाई साहब 10 करोड़ से डाउन थी, 10 करोड़ से डाउन। और मैंने आपको क्या बता के रखा हुआ है कि फ्राइडे की जो box office collection होती है, आप सैटरडे संडे उसको छोड़ दें, फ्राइडे की जो box office collection होती है उसी के बाद अगले मंडे की box office collection स्टार्ट होती है। अब फ्राइडे की कलेक्शन थी 7 करोड़ रुपए, उसके बाद भाई साहब सैटरडे संडे को मिस कर दिया, आ गया मंडे, कल वाला मंडे। लेकिन कल मंडे पर जो हुआ, अब भी सुबह सुबह तो मैंने box office collection नहीं देखी कि नाइट शोज कितने थे, टोटल कलेक्शन कितनी आई, बट रात को ही 7 करोड़ प्लस हो चुकी थी। तो कहीं ना कहीं भाई साहब एक अलग ही सिनेरियो था। सो क्या वही सिनेरियो आज ट्यूसडे पर भी हो रहा है या नहीं, कितनी Advance Booking है, मैं आपको सब बताने वाला हूं। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कर ले ताकि ऐसी अपडेटेड वीडियोस आपको मिलती रहे। तो गाइस सबसे पहले मैं आपको Advance Booking बताऊंगा, उसके बाद सारी बातें। तो गाइस इंटरेस्टिंग चीज ये है कि कल Advance Booking लगभग मैंने आपको 45 लाख या 50 लाख रुपए आई थिंक सो बताई थी, भाई आज उससे भी कम है। यस, आज ट्यूसडे की Advance Booking कल से भी कम है। और गाइस वो Advance Booking है एग्जैक्टली 38 लाख रुपीस की, 40 लाख। मैं यहां पर आपको पहले ही बता दूं, जो इंडिया का ट्रेड नंबर 1 है, यस इंडिया का ट्रेड नंबर 1 है, उसके अकॉर्डिंग Advance Booking नहीं आई। यानी कि मैंने आपको क्या बताया था कि इंडिया के अंदर box office collection को लेकर एक ट्रेड नहीं है, लगभग 4 से 5 ट्रेड है। तो मैं क्या करता हूं, सबसे पहले ट्रेड नंबर वन के अकॉर्डिंग चलता हूं हमेशा ही, लेकिन जब उसकी तरफ से कोई डाटा ना आए तो मैं बाकी के ट्रेड्स की तरफ जाता हूं। यस, तो ये जो भाई साहब डाटा है ये बाकी के ट्रेड्स की तरफ से है, यानी कि जो ट्रेड नंबर वन है वो सिर्फ box office collection बता रहा है, वो Advance Booking नहीं बता रहा। ना तो कल मंडे की Advance Booking आई, ना ही आज ट्यूसडे की आई। तो आप समझिए कि ये ट्रेड नंबर टू भी नहीं है, ये ट्रेड नंबर थ्री है। उसके अकॉर्डिंग भाई साहब advance booking I think so कल dunki की पैंतालीस चालीस पैंतालीस पचास लाख थी और आज भाई साहब थर्टी एट, यानी कि आज भी चालीस लाख रुपए है। इतना नहीं, लगभग भाई साहब पच्चीस से तीस हजार टिकट से सोल्ड आउट हो चुके हैं। एंड शोज की जहां तक बात है तो भाई साहब शोज वहीं पर छह हजार समथिंग है, यानी कि कल छह हजार समथिंग हो गए थे, वहीं पर शोज घूम रहे हैं। मैंने आपको पहले बताया ना, कल जिस तरह से इस फिल्म ने box office collection की है, लग नहीं रहा था कि भाई साहब Advance Booking चालीस पचास लाख की थी, बट मैंने आपको बता दिया पहले ही कि आप भी कहीं किसी इस डाउट में ना रहें कि जो इनकी ट्रेड है ये उसी की Advance Booking बता रहे हैं। नहीं, उस ट्रेड की Advance Booking नहीं आई। जब आएगी तो मैं आप लोगों को, मैंने आपको बताया ना BHT REVIEW पर आपको एक एक ऑथेंटिक अपडेट मिलेगी। जब ऑथेंटिक नहीं होगी तो मैं आपको पहले ही बता दूंगा कि ये ऑथेंटिक अपडेट बिल्कुल भी नहीं है, आप इसको फिफ्टी फिफ्टी लेकर चल सकते हैं। लेकिन इस Advance Booking को आप मान सकते हैं, Advance Booking कोई इतना नहीं। वैसे भी अगर आप नोट करें तो भाई आज ट्यूसडे है, भाई सेकंड ट्यूसडे है, वर्किंग डे है, तो आज आप ये तो नहीं कि दस करोड़ बीस करोड़ की Advance Booking एक्सपेक्ट कर सकते। अगर यहां पर कम दिखा रहा है तो ज्यादा से ज्यादा भी Advance Booking हुई तो एक करोड़ हो जाएगी, इससे ज्यादा नहीं हो सकती, क्योंकि वर्किंग डेज की एक लिमिट होती है, उस लिमिट से ज्यादा box office collection नहीं हो सकती। सो जितना Advance Booking है मैं तो बोल रहा हूं कि हमें इतना ही मानकर चलना चाहिए। लेकिन मैं यहां पर इतना भी जरूर बोलूंगा कि मुझे बेसब्री के साथ वेट है box office collection का। मैं चाहता हूं कि dunki ने जिस तरह का कल जंप लिया है उसी तरह का आज ले। अगर आज भाई साहब उसी तरह का जंप लेती है तो मैं कहता हूं बवाल हो जाएगा। खुद देखो ना, संडे तक भाई साहब world wide box office collection हुई थी dunki की तीन सौ अस्सी करोड़ रुपए। कल भाई साहब लगभग लग रहा है कि बीस करोड़ आ ही जाएगा ओवरसीज से अच्छा करके, यानी कि मे बी अगर आज हमें पहले बारह दिनों का पोस्टर भाई साहब चार सौ करोड़ का देखने को मिलता है तो आज है ट्यूसडे डे थर्टीन है, आज भी मान लो अगर ये फिल्म पंद्रह करोड़ कर जाती है, एग्जांपल लेते हैं पंद्रह करोड़ कर जाती है, ये बन जाएगा चार सौ पंद्रह करोड़ रुपए। कल भाई साहब वेडनेसडे है, थर्सडे है एंड फ्राइडे है, आगे तीन वर्किंग डे है। मान लेते हैं उन तीन वर्किंग डे की मिला के तीस करोड़ रुपए की वर्ल्ड वाइड ग्रॉस आती है या पैंतीस करोड़ रुपए की वर्ल्ड वाइड ग्रॉस आती है, पैंतीस करोड़ कर लो तो चार सौ पंद्रह करोड़ आज तक हो गए भाई साहब, पैंतीस करोड़ आगे फ्राइडे तक लगा लो तो ये बन जाएगा चार सौ पचास करोड़ रुपए। यानी कि इस फ्राइडे तक भाई साहब जिस तरीके से ये फिल्म box office collection कल मंडे में की है, अगर उसी तरह से की तो फ्राइडे तक चार सौ पचास करोड़ की ये वर्ल्ड वाइड ग्रॉस ठोक देगी। उसके बाद फिर सैटरडे संडे है, भाई साहब मुझे इतना बड़ा जंप की उम्मीद नहीं है क्योंकि लास्ट सैटरडे संडे पर भी हमने बहुत बड़े जंप की उम्मीद रखी थी, इतना बड़ा जंप आया नहीं है। सो मैं मानकर चलूंगा पंद्रह पंद्रह करोड़, यस चलो बीस बीस करोड़ कर लेते हैं, चालीस करोड़ कर लेते हैं, तो पांच सौ पचास 450 करोड़ रुपए फ्राइडे तक, उसके बाद भाई साहब सैटरडे संडे पे 40 करोड़ रुपए, तो ये कितना बन जाएगा भाई साहब 490 करोड़। यानी कि मेरी जो प्रिडिक्शन है कि कल मंडे पर इस फिल्म ने जो परफॉर्म परफॉर्मेंस दी है अगर उसी तरह से रही तो पहले जहां पर मैं ये बोल रहा था कि इस फिल्म की life time box office collection 500 crore को टच करेगी, वहीं पर फिर मैं ये बोल जाऊंगा इसकी life time box office collection 550 crore से लेकर 600 करोड़ के बीच में होगी, जो कि सचमुच एक क्लासिक फिल्म, वो भी एक एक्शन फिल्म के साथ क्लैश करके नंबर्स ले लिए, सचमुच फिनोमिनल होंगे। बाकी अभी देखते हैं कि क्या होता है। अब देखो मैंने वो कल जो था डे 12 था, मंडे था, उसकी टोटल box office collection तो नहीं देखी, लेकिन मुझे इतनी उम्मीद है कि चांसेस है कि 10 करोड़ आ जाएगी। मान लेते हैं कि 10 करोड़ की नेट कलेक्शन होती है तो भाई उस हिसाब से आज इस फिल्म को 9 करोड़ करना चाहिए। अगर कल भाई साहब 10 करोड़ का टोटल अर्ली एस्टिमेट नहीं, कल 9 करोड़ का अर्ली एस्टिमेट है, तो आज इस फिल्म को भाई 8 करोड़ करना चाहिए। और ये भी अगर मैं आपको सही बताऊं तो भाई एक क्लासिक फिल्म के लिए बहुत अच्छे नंबर्स हैं। यस, तो गाइस अभी तक के लिए इतना ही। आप लोगों का क्या मानना है कि भाई साहब फिल्म कितना कमाने वाली है? और अभी तो dunki के भाई साहब वो ट्रेंड्स लगी ही नहीं है जो Shah Rukh Khan की फिल्म्स के लगते हैं, यानी कि टिकट प्राइस 100 रुपए की, टिकट प्राइस 150 रुपए की, buy one get one free, वो वाली सारी ऑफर्स तो लगी नहीं है। जब वो लगेगी तो advance booking box office collection और अच्छा आना स्टार्ट हो जाएगी। यानी कि कहीं ना कहीं मुझे लग रहा है कि Shah Rukh Khan 500 से 600 करोड़ का टारगेट लेकर चल रहे हैं। होप फॉर द बेस्ट. अभी तक के लिए इतना ही। होप सबको वीडियो पसंद आएगा, तो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और अगली आने वाली वीडियो तक अपना ख्याल रखिएगा। Thanks for watching.